वोटर बोले कार्यक्रम में आप सबों का स्वागत है। मैं हूं संतोष सिंह और आज इस वोटर बोले कार्यक्रम में हम बांका के सबलपुर गांव में हैं। स्वाभाविक तौर पे अगर हम बात करें तो इस फेज में जिन पांच लोकसभा क्षेत्र में चुनाव होना है, बांका, भागलपुर, किशनगंज, पूर्णिया और कटिहार, उन तमाम सीटों पर जदयू के प्रत्याशी चुनावी मैदान में हैं और जो मोदी फैक्टर है वो कहीं न कहीं दाव पर है। और जिस तरीके की चीज़ें सामने आ रही हैं, अगर हम बात करें तो बांका से ही बात करें तो बाकी तमाम जगहों पे सीधी लड़ाई है, लेकिन बांका में ती, ती, तीन मोर्चे पर लड़ाई हो रही है। पुतल सिंह चुनावी मैदान में है, फिर गिरधारी यादव जदयू से चुनाव लड़ रहे हैं और जयप्रकाश यादव राजद महागठबंधन से पहले भी सांसद यहाँ से रहे हैं और इस बार भी चुनावी मैदान में है। तो हम इस कार्यक्रम के माध्यम से ये समझना चाहते हैं कि वाकई में इस पांच फेज में जहां जदयू के प्रत्याशी हैं और जिस वोट के आधार पे जदयू चुनावी मैदान में है, हालांकि मोदी की सभा भी भागलपुर में हुई है और कोशिश यही है कि जो मोदी के समर्थक हैं या मोदी के जो कोर वोटर हैं वो जदयू के साथ खड़े रहें और उसका लाभ जो बाकी उनका जो अपना वोटिंग कॉम्बिनेशन है, अति पिछड़ा का कॉम्बिनेशन है, मुसलमानों भी में भी उनका कुछ न कुछ वोट प्रतिशत है और उसके अलावा डेवलपमेंट के नाम पर जो वोटर है उसके सहारे वो जीतना चाहते हैं। तो हम बांका में ये समझने की कोशिश करते हैं जो मोदी फैक्टर, ये सबलपुर राजपूत बहुल गांव है और ठीक मंदार पर्वत के किनारे, मतलब ठीक उसके अंतिम छोर पे ये गांव है। तो इन गांव के लोगों से हम जानना चाहते हैं क्योंकि राजनाथ सिंह को भी यहाँ इसलिए लाया गया था कि राजपूत मतदाता नाराज है और उनको मनाने की भी कोशिश हुई थी, लेकिन हम जानना चाहते हैं क्योंकि ये तमाम लोग जो भी हमारे सामने कैमरा के सामने हैं वो बीजेपी के पदाधिकारी थे और अपने अपने पद से इस्तीफा दे दिए हैं। तो हम इनसे बात करना चाहेंगे कि आखिर जैसे पूरे देश में ये हो रहा है कि मोदी को देखना है और आप लोग मोदी के जो प्रत्याशी यहाँ पे हैं उनके खिलाफ वोट कर रहे हैं।
हम मोदी जी को देखना चाहते हैं, लेकिन हमको पुतुल कुमारी चाहिए। पुतुल कुमारी के अलावा किसी को हम लोग वोट नहीं दे सकते हैं।
तो भाई फिर मोदी को देखते हैं और फिर पुतुल कुमारी को ये
जी, हम बांका जिला के राजू सिंह मेरा नाम हुआ। हम यहाँ के पदाधिकारी महामंत्री से लेकर उपाध्यक्ष तक रह चुके हैं। सारे गांव बीजेपी में हैं, लेकिन जो अन्याय हमारे कैंडिडेट के साथ किया गया, हाल फिलहाल में मोदी जी के कार्यक्रम हुआ, उन्होंने पूरे ट्रेन को बुक करा, इंटरसिटी को वहाँ पटना ले जाया गया। ये तीसरा बार है जो कि बांका की जनता, ये, ये किसी कौम की लड़ाई नहीं रही है, ये सभी कौम सभी वर्ग के लोग यहाँ पुतुल जी के साथ हैं।
ये हमें बताइए कि आप युवा हैं, हम देश में या बाकी जगहों पे ये चर्चा होती है कि युवा इस बार मोदी के साथ है, तो ये ऐसी क्या वजह हुई जो मोदी के उम्मीदवार के खिलाफ आप लोग?
देखिए, युवा युवा मोदी के साथ हैं। हम लोग भी मोदी के लिए काम कर रहे थे, पिछले डेढ़ साल से भाजपा युवा मोर्चा के लिए काम कर रहे थे, मोदी को देख रहे थे, लेकिन प्रत्याशी पहले तय थी पुतुल कुमारी। हम लोग वोट पुतुल कुमारी के लिए काम कर रहे थे। पिछले पाँच साल से पुतुल कुमारी बांका की जनता के साथ थी, हर सुख दुख में उनके साथ थी, बांका के जनता के विकास के लिए थी। सांसद न रहते हुए भी काम कर रही थी, चाहे वो इंटरसिटी में, में एक्स्ट्रा बॉगी जुड़वाना हो, आपके सिंचाई का काम हो, वो काम कर रही थी। हम लोग पुतुल कुमारी जी को देख रहे थे और आज तक किसी ने बांका का विकास नहीं किया है, सिर्फ दादा दिग्विजय सिंह के परिवार ने ही बांका का विकास किया है। चाहे आप मंदार हिल को देख लो, बांका का रेल देख लो, पावर ग्रिड देख लो या कुछ भी देख लो, सड़क देख लो, तो विकास का काम दादा दिग्विजय सिंह ने किया है। हम लोग विकास के साथ हैं। मोदी जी भी विकास कर रहे हैं, पुतुल कुमारी जी भी जीत कर विकास करेंगे, इसलिए हम लोग विकास के साथ हैं।
तो यहाँ पे मतलब मोदी फैक्टर कोई महत्व नहीं रखता है।
कोई मोदी फैक्टर, कोई मोदी
कोई मोदी फैक्टर, हम लोग देश का भविष्य मोदी में देखते हैं, बांका का भविष्य पुतुल सिंह में देखते हैं।
तो ये अगर मान लीजिए कि दोनों भविष्य अलग अलग देख रहे हैं तो फिर मोदी है तो मुमकिन है, कैसे होगा ये?
नहीं, बांका का विकास अगर कोई कर सकता है पुतुल सिंह से सारा उम्मीद है हम लोगों को। पहले भी बहुत कुछ ऐसा है जो दादा ने कुछ काम किए हैं, जो भी काम किए हैं उस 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 चीज़ को अभी बढ़ा नहीं है, वो काम बढ़ा नहीं है, उसके लिए अभी पुतुल सिंह का आना ज़रूरी है ताकि उस चीज़ का विकास हो। बहुत जगह ऐसा है जहाँ कोई कोई जगह मतलब विकास का काम हुआ है, लेकिन जहाँ जहाँ बाकी है वहाँ वहाँ करना ज़रूरी है।
अच्छा, ये ये हमें बताइए कि
का विकास मोदी जी के आने से पहले से हो रहा है जो दिग्विजय वो
मान लीजिए कि जाति बिरादरी के उम्मीदवार हैं तो हम उनके साथ हैं, ये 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 मैसेज भी तो जाएगा।
बांका लोक नहीं, बांका लोकसभा में सबसे पहली बात है कि जाति एक समीकरण यहाँ ध्वस्त हो चुका है। हर एक जात के लोग, हर एक वर्ग के लोग पुतुल कुमारी के साथ जुड़े हुए हैं और निस्वार्थ भाव से जुड़े हुए हैं और सबने ये प्रण कर लिया है कि उनको जिता के, भारी बहुमत से जिता के उनको सांसद भेजना है।
अच्छा, और लोगों से हम बात करते हैं। हमें ये बताइए कि आ, आप मुखिया हैं, ठीक है मुखिया जी, आ, पुतल देवी को टिकट ना देना,
मुखिया जी।
जी।
क्या वाकई में इस बात को लेकर बांका के लोग नाराज हैं?
बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं और उसी के वही कारण है जो कि पुतुल कुमारी इतनी ज़्यादा बहुमत से यहाँ से जीत के जा रही हैं। उनके साथ बहुत अन्याय हुआ। उनके साथ क्या मैंने दिग्विजय के साथ ही मैंने यहाँ नीतीश जी नाजायज करते आ रहे हैं उनके साथ।
हम लोगों के भी साथ।
हमको लगता है कि बांका में राजनीतिक लड़ाई नहीं है, नीतीश जी का उन व्यक्तिगत लड़ाई लड़ रहे हैं आज मैंने पंद्रह बीस साल से। बांका में व्यक्तिगत लड़ाई लड़ रहे हैं नीतीश बाबू, राजनीतिक लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं।
बिल्कुल सही बात।
और हम लोग का जहाँ तक सवाल है विकास का, तो दिग्विजय बाबू के समय से लेकर अभी तक जो विकास हुआ है, हम लोग मोदी जी तो उस समय आए भी नहीं थे, मोदी जी आए हैं वो भी विकास पुरुष है, उसमें कहीं कोई दो बात नहीं है। लेकिन बांका के लिए दिग्विजय बाबू और अभी पुतुल कुमारी बहुत अच्छे आदमी हैं, हम लोग उन्हीं को साथ दे रहे हैं और बांका का विकास उन्हीं को जिताने पर संभव है।
नहीं तो ये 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 कहा जाएगा ना कि भाई आप लोग कास्ट लाइन पे वोट कर रहे हैं। मोदी जी और नीतीश कुमार विकास के नाम पे वोट मांग रहे हैं और आप लोग कास्ट के नाम पे वोट मांग
जी नहीं जी नहीं, ऐसा एकदम नहीं है, कुछ नहीं, एकदम कास्ट की कोई बात ही नहीं है यहाँ। यहाँ सिर्फ विकास की बात है, कास्ट की बात वो लोग ऊपर से करें, अपना राजनीति रोटी सेकें कास्ट के नाम पर, लेकिन पुतुल कुमारी और बांका क्षेत्र में ऐसी कोई बात नहीं है। सर्वदलीय मतदान इनको मिल रहा है, हर वर्ग के लोग इनको मतदान कर रहे हैं और ये भारी मतों से जीत के जा रही हैं, इसमें कहीं कोई संशय नहीं है।
अच्छा, जरा आप भी बताइए कि जिस तरीके से मोदी लहर की बातचीत हो रही थी, आप के इलाके में लोग कह रहे हैं कि नहीं पुतल कुमारी हमें उनकी ज़रूरत हमें है, पार्टी ने टिकट नहीं दिया इसलिए हम लोग तमाम लोग उनके खिलाफ वोट करेंगे। तो क्या वाकई में ये स्थिति है कि जो जो पुतल देवी के साथ जुड़ी हुई लोग हैं वो तमाम लोग उनके साथ हैं?
देखिए, सबसे पहली बात तो आपने जो कहा कि पुतुल कुमारी को टिकट नहीं देने से राजपूत वर्ग नाराज हैं, नहीं, यहाँ बांका बासी टिकट नहीं देने के चलते सारे नाराज हैं। आपको हम बता दें कि अभी मेरे साथ जितने भी लोग यहाँ खड़े हैं सिर्फ राजपूत नहीं हैं, ब्राह्मण भी हैं, उधर कुशवाहा के भी कुछ लड़के खड़े हैं, सारे जात हम लोग हैं। रहा विकास का बात, तो आप किसी भी बड़े छोटे तबके किसी से भी पूछ लीजिए तो दिग्विजय बाबू के आने के बाद वो जो विकास किए तो यहाँ के युवकों में भी ऐसा लगा कि अब सपना हम लोग भी देख सकते हैं कि बांका भी विकास करेगा। तो हम लोग जो सपना देखना शुरू किए थे कि हमारा क्षेत्र भी विकास करेगा, हमें भी रोजगार मिलेगा। आज बताइए, अभिजीत ग्रुप जो दिग्विजय बाबू दादा के प्रयास से यहाँ आया था, भूमि अधिग्रहण भी किया गया, बहुत कंस्ट्रक्शन भी हो गया, वो यहाँ से चला गया। और इसके जाने का मेन कारण हमारे गिरधारी जी हैं। गिरधारी जी यहाँ के मेन एक्टर हैं जो अभिजीत यहाँ से भाग गया, बांका से एरिसन भाग गया।
पाँच साल तक पुतुल देवी यहाँ जो है सो पूरा क्षेत्र का दौरा की, अपने कार्यकर्ता को सबों को संगठित किए। आज नतीजा है कि भाजपा का कोई भी पदाधिकारी यहाँ नहीं रहा, सब इस्तीफा दे दिया। क्यों इस्तीफा दे दिया? कल तक पुतुल देवी का डिक्लेयर था कि आपको जो है सो चुनाव लड़ना है, आपको चुनाव लड़ना है, और एंड वक्त पे इन्होंने पैसे पर टिकट बेच दिया। पैसा लेके टिकट बंटवारा किया है पूरे बिहार में। इनका तो यही मतलब चरित्र और चाल है। हम लोग इनसे काफ़ी नाराज हैं और इनकी जो स्थिति है, मनोदशा है, आने वाला समय बताएगा कि ये राजनीति के कहाँ तक पहुँचे हुए दिग्गज हैं।
जो स्थिति नीतीश बाबू की है,
अच्छा हाँ जी।
प्रकाश दौर से बात करें।
मैंने अपने शासन के लिए किसी से भी तालमेल कर लिए और कभी भी छोड़ दिए, कहीं भी चले गए, लेकिन हमारी कुर्सी बची रहनी चाहिए।
तालमेल करते हैं।
ये नीति जो नीतीश जी की है, उसी टाइप के वो कैंडिडेट भी खोजते हैं और उसी में गिरधारी जी को खोजे हैं। गिरधारी जी का भी कोई लोटा कटोरा उनके हाथ में है नहीं, किधरों चल जाते हैं।
कभी कांग्रेस, कभी जदयू, कभी राजद, कहाँ
कभी राजद।
चार पांच पार्टी से वो लड़ चुके
से नहीं चुनाव।
इसके पहले प्रशांत किशोर के पास पांच बार आदमी भेजे कि हम राजद, हाँ ये राजद में मिलने के लिए तैयार थे प्रशांत किशोर जी के साथ।
हैं गिरधारी जी। तो नीतीश जी अपने ही टाइप के अपना कैंडिडेट भी खोजते हैं, उस सब में कहीं दम नहीं है। यहाँ से एकदम पुतुल कुमारी, अब की बारी पुतुल कुमारी।
मोदी है तो मुमकिन है, तो यहाँ पे मुमकिन क्यों नहीं हो रहा है?
यहाँ पर मुमकिन इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि यहाँ की जो जनता है वो किसी और को चुन रही है, सही नेता को नहीं चुन रही है। अगर सही नेता को अगर चुनती तो यहाँ पर मुमकिन होता, बांका फिर से विकास करता
कहाँ से
और विकास के दौर में बहुत आगे निकल जाता।
प्रकाश है ना,
इसलिए यहाँ पर ये मुमकिन नहीं है। सही नेता जब जब भी चुनाएगा और वो सही नेता के रूप में हमारी पुतुल कुमारी है, इस बार वो भारी मतों से विजयी प्राप्त करेंगे।
थोड़ा थोड़ा होना चाहिए, थोड़ा घर कहाँ कतऽ दूर सब डिटेल्स थोड़ा देना छै।
मतलब मोदी को लेकर ये फैक्टर नहीं, लेकिन अगर उम्मीदवार आप नहीं दिए हैं तो इसलिए हम उसके खिलाफ हम वोट करेंगे।
जी
हाँ।
जी जरा एक मिनट आप आप भी इधर आइए। हाँ, हमें ये बताइए कि बीजेपी या फिर बाकी जो यहाँ पे गठबंधन के उम्मीदवार हैं
घर नाम सब इनका जानिए पहले।
जी जी।
गिरधारी यादव, पुतल देवी को लेकर क्यों आप लोग सॉफ्ट हैं भाई? वो तो नीतीश और मोदी गठबंधन के खिलाफ चुनाव लड़,
हम लोग तो पुतुल जी के साथ इसलिए हैं कि दादाजी का सपना पूरा करने के लिए हैं। आगे जो मोदी जी भी है ठीक है, बाकी बात ये जो गिरधारी यादव आया गया है ये तो दल बदलू नेता है। हम लोग सबलपुर पंचायत में पढ़ते हैं, ग्राम पड़ता है पासो, चार नदी के पार से आए हुए हैं। और हम पर पैरघा परिहार जाति से हैं। हम भी पुतुल जी का झंडा ढो रहे हैं, पूरा अपना जाति समीकरण करके पूरा हम लोग टीम भी घूम रहे हैं जिला में और जिताने का प्रयास कर रहे हैं पुतुल जी का। अगला भी पचवर्षी में थे, इस बार भी हैं। चाहे पुतुल जी जहाँ जाते हैं उसी के साथ हम लोग रहते हैं। दादाजी का सपना हम लोग पूरा करना चाहते हैं।
लेकिन जो नीतीश जी का कॉम्बिनेशन है, अति पिछड़ा का जो कॉम्बिनेशन है, उस कॉम्बिनेशन को लेकर मतलब आप उम्मीदवार को लेकर साथ नहीं है,
नहीं, नीतीश का का कॉम्बिनेशन से हम लोग अभी यहाँ नहीं है, क्योंकि नीतीश तो अगला समय में जब उसका लाठी गिरने लगा तो लालू का लाठी पकड़ लिया,
वाह सुपर।
बिल्कुल सही, बहुत बहुत बढ़िया।
लालू का लाठी पकड़ लिया। अब जब लालू से कुछ अनबन हुआ तो अपना सीट कुर्सी बचाने के लिए तो चला गया वहाँ मोदी के पास चला गया। यही तो उसका नीति है नीतीश का।
मतलब उसका प्रभाव पड़ेगा वोट पे।
प्रभाव पड़ेगा अगला जो विधानसभा का आएगा तब देख लेना क्या प्रभाव पड़ेगा नीतीश का।
जिसका कोई नीति नहीं वही नीतीश।
हाँ, बाकी बात जो मोदी जी है तो मोदी जी है। नीतीश को नीतीश को छोड़ा के मोदी जी में सब भाग जाएगा। अगला जो आ रहा है, अभी तो हम लोग पुतुल में है, अगला फिर जो आएगा विधानसभा फिर मंडल जी के पीछे है।
ये कैंडिडेट के ऊपर हम लोग खुश नहीं है। जो पुतुल जी हमारा है, दादाजी का सपना है, हम लोग उसका सपना करना सरकार चाहते हैं, क्योंकि हमारा बांका जिला में कोई उद्योग नहीं है यहाँ। हम लोगों को चाहिए यहाँ कोई दो चार को बड़ा बड़ा इंडस्ट्री फैक्ट्री चाहिए या किसान के लिए स्टोर होना चाहिए, बाकी बात गन्ना मिल होना चाहिए, जो कि हम लोग यहाँ का किसान तराई तराई हो गया है, पानी का सुविधा नहीं है, ये सब चाहिए। संसद को ऊँचा आवाज़ उठाना चाहिए, इससे हम लोग जो है वंचित हैं।
चलिए एक छोटा सा हम ब्रेक ले लेते हैं, लेकिन अपने तरीके से चीज़ों को समझिए कि जो मोदी म्यूजिक मैजिक के सहारे नीतीश जिन पांच लोकसभा जो दूसरे फेज में जिस जहाँ चुनाव होना है, उनकी कोशिश यही है कि उनका जो अपना खुद का वोट बैंक है उसमें मोदी जी का जो वोट बैंक है उसको जोड़कर हम अब चुनाव जीत लें। और उसी कोशिश में लगातार अगर हम बात करें तो इन पांच लोकसभा क्षेत्र में उनकी सबसे ज़्यादा कैंपेन हुई है और आ, लगातार उनका कैंपेन चल भी रहा है। लेकिन चलिए एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं।
पुतुल कुमारी जिंदाबाद।
ब्रेक के ब्रेक के बाद ब्रेक के बाद हम और इसी तरीके से सामाजिक समीकरण को समझना चाहेंगे कि आखिर किस सामाजिक समीकरण के सहारे राजद या फिर जदयू इस बांका लोकसभा क्षेत्र को अपने तरीके से साधने की कोशिश करें। चलिए एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है और हम इस वक्त हैं बांका संसदीय निर्वाचन क्षेत्र के ये जो मतदान केंद्र जिनका नाम है 89 न्यू प्राथमिक विद्यालय बल बलारपुर। लेकिन इस स्कूल के जिस दिन से इस स्कूल की स्थापना हुई है उन्नीस सौ निन्यानवे से अभी तक कोई टीचर नहीं है। हाँ, भवन जरूर बन के तैयार हो गया है। ये bihar के शिक्षा का एक मॉडल है। टीचर नहीं पहुंचते हैं लेकिन ठेकेदार पहुंचकर भवन निर्माण जरूर कराते हैं। और निन्यानवे में ये बिल्डिंग बनी है और आज तक यहाँ पे कोई शिक्षक नहीं आए। इसको लेकर लोगों में आक्रोश भी है। हम पॉलिटिकल चर्चा करेंगे ही, लेकिन लोगों का एक दर्द जरा समझ लीजिए कि जब से ये स्कूल बिल्डिंग बन गई है, मतलब समझिए कि पूरे bihar में अगर हम बात करें तो बिल्डिंग हर जगह टेन प्लस टू की भी बिल्डिंग आपको दिख जाएगी कि बिल्डिंग बन गई, लेकिन वहाँ टीचर नहीं है, पढ़ाई शुरू नहीं हुआ है। जरा आप अपने इस दर्द को बयां कीजिए कि क्या जब से ये बिल्डिंग बनी है तब से कोई शिक्षक नहीं आया?
नहीं, तब से माने एक साल दिए थे डिप्रेशन में, फिर वापस ले लिए और उसके बाद जाने के बाद आज तक जो है कोई टीचर नहीं आया।
डिप्टेशन।
हम लोग जितना नेता आते हैं, चाहे किसी दल के हों, उन सबों से मेरा आग्रह, हम लोगों का आग्रह है कि हम लोगों को यहाँ टीचर दिया जाए सर, नहीं कुछ दिया जाए, कम से कम टीचर दिया जाए, लेकिन इस पर कोई सुनवाई नहीं। पदाधिकारी लोग भी जो है इस पर ध्यान नहीं देते हैं और राजनीति के तहत ऐसा हो रहा है।
क्या इसमें पढ़ाई में राजनीति क्या हो रहा है?
राजनीति हो रहा है जैसे कि
शिक्षा से वंचित रखना।
जो हम लोगों का प्रमुख है, उनसे जब सूची मांगी जाती है कि आपके पंचायत में कितना नवसर्जित विद्यालय हैं तो सबों का दे देते हैं, इसका नाम लेने भेजते हैं। जिसके
उसमें लास्ट में ये पासी टोला जोड़वा के अलग बिल्डिंग बनवा दिया उधर गाँव से बाहर।
वो, वो आया यहाँ और उसके बाद उसको उठा के ले गया दूसरी जगह।
हम्म, इसका दर्द इन्हें है और ये समझिए कि हाँ जरा बताइए इन लोगों को अभी भी पानी पीने के लिए या किस तरीके से अब अभी इनकी क्या परेशानी है, जरा आप भी बताइए, कुछ सुने सर।
हम लोग नदी पार करके जाते हैं। हम लोग के यहाँ चालीस फीट के बाद जो है माने पत्थर निकल जाता है, जिसके वजह से अभी पानी का लेयर घट गया है चार पाँच साल से। तो पानी हम लोग कम से कम चार फीट गड्ढा करते हैं नदी में, तब महिला लोग सुबह पानी ले जाती है। उसके बाद हम लोग वही पानी घड़ा में रखते हैं, अस्थिर होने के बाद या कपड़ा से छान के उसको पीते हैं। यही और कोई साधन नहीं है पीने के लिए।
मतलब पीने के लिए और कोई संसाधन
यहाँ साधन एक भी सरकारी चापाकल या उस तरह का कुआँ नहीं है। कुआँ भी है तो वह सूख चुका है।
हम्म।
चापाकल भी अपना है तो वह अभी फेल्योर है लियर भागने के कारण। और इससे हम लोग ग्रामीण जनता उससे ज़्यादा तो गड्ढा करवा नहीं सकते हैं।
चलिए समस्याएँ हैं और अपने समस्याओं को हाँ जी हाँ जी हाँ।
बच्चे लोग जो है नदी नदी में जब पानी आ जाती है, चाहे लड़का हो या लड़की, सबको शिक्षा से यहाँ वंचित रहना पड़ता है। घर में नदी में पानी पार नहीं हो पाते हम लोग। क्या है कि अब इतना करंट भी आता है कि हम लोग बच्चे को जाने भी नहीं देते हैं।
हम्म।
तो नदी पार करके ऐसे धूप है अभी, तो बच्चा जो धूप में आएगा तो क्या करेगा वो? निस्वार का पत्ता तोड़ के ओढ़ के आता है, अभी दौड़ के पार होता है नदी। इसलिए हम लोग माने दुखी तो हैं ही हैं, शिक्षा से शारीरिक मानसिक सबसे दुखी हम लोग यहाँ हैं।
हम्म।
इसलिए हम लोग माना हर एक आदमी के पास ऐसा नहीं, नेता लीडर सरकार सबसे आरज़ू विनती करते हैं कि कम से कम हम लोग को पानी पीने का साधन हो, शिक्षा का साधन हो, ताकि हम लोग भी आगे बढ़ें। यही आप लोगों से भी आरज़ू विनती है।
चलिए, लेकिन एक ये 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 भी एक है कि इस भवन बनने की वजह से इनके गांव में वोट देना लोग जाना, ये भी एक आप बताएं कि हाँ, ये जरा बताइए कि कब इससे पहले जब कह रहे हैं कि निन्यानवे से पहले वोट देने की
वो दूसरे जगह जाते थे हम लोग, बाराहाट प्रखंड में थे पहले, वहीं जाते थे भुरना पंचायत, और वहाँ जो है जाने के बाद जो है मारपीट हो जाती थी।
बाराहाट प्रखंड
लास्ट में जो है यही सब होता था, केस मुकदमा हो गया, यह सब हो गया, परेशानी हो जाती थी।
वोट गिराने नहीं देता।
नहीं, वोट गिराने में विरोध करते थे। उसके बाद जो है हम लोग वहाँ से निकल जाते थे।
अच्छा, और हम जरा अब हम बात कर लेते हैं, अब कुछ पॉलिटिकल बात कर लेते हैं।
महिलाएं तो नहीं
स्वाभाविक है चुनाव कह सकते हैं कि अब उल्टी गिनती शुरू है, अट्ठारह को पोलिंग होनी है।
ये कोयरी जाति या कुशवाहा कहें, कुशवाहा जाति के भी लोग इस गांव में हैं और उसके बाद अति पिछड़ा, हाँ, और बाकी कास्ट के भी लोग हैं, लेकिन हम कुशवाहा के माइंडसेट को पहचानना चाहते हैं कि आखिर जिस तरीके से आपने देखा कि फर्स्ट फेज में कुशवाहा कहीं न कहीं नीतीश के काफ़ी करीब दिखे और उनका लाभ गया जैसे कंस्टिट्यूंसी में भी देखने को मिला।
ज़्यादा कुशवाहा है, सोलह जाति के लोग हैं सर।
बाकी अभी हम बांका में क्या स्थिति है, बांका में हमारी जो बातचीत हुई, तीनों जो यहाँ तीन उम्मीदवार हैं, जयप्रकाश यादव चुनाव लड़ रहे हैं, गिरधारी यादव चुनाव लड़ रहे हैं जदयू की तरफ से, और पुतल देवी निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। और अगर हम बात करें कुशवाहा के लीडरशिप को लेकर, उपेंद्र कुशवाहा भी और सम्राट चौधरी के जो पिता हैं उनका भी प्रभाव का ये इलाका रहा है। और उस इलाके में जो एक ये जो बातचीत हुई ये सामने आया कि गिरधारी यादव जिस समय शकुनी चौधरी को आरजेडी से टिकट मिला था तो गिरधारी यादव चुनाव लड़ गए थे और इस वजह से शकुनी चौधरी को यादव को वोट नहीं मिला था। तो ये एक परंपरागत तौर पे दोनों के बीच इस बात को लेकर बेमनस्यता है और इस बार गिरधारी यादव चुनाव में है तो ये इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि उनको हम कैसे जवाब दें। ये भी बातचीत इन लोगों के सामने है। लेकिन हम लेकिन हम अभी इन लोगों से हम बात करना चाहेंगे कि ज़रा बताइए कि इस बार वोट में लोगों का क्या मन मिजाज क्या है।
जी जी एकदम हकीकत है। हम लोग मतदान पहले चाहते हैं कि अगर हम लोगों का विकास नहीं तो हम लोग चाहते हैं कि सारे लोग मिलके वोट का बहिष्कार करें।
हम्म।
अगर यहाँ का कि बीडीओ साहब भी आए हुए थे, पदाधिकारी पीएचडी से पदाधिकारी आए थे, तो एक नेता जैसे मन एक बयार बहा के मन बहरा फुसला के मन चले जाते हैं, उसी तरह से पदाधिकारी लोग हम लोग को जो है मन पोट पाट के चले जाते हैं।
वैसे वोट को लेकर क्या सोचते हैं?
वोट के लेकर के हम लोग अभी सर शांत हैं। हम लोग चाहते हैं कि मौका कब मिलेगा जो कि हम लोग चाहे नेता हो या पदाधिकारी हो, पैसा एकदम निश्चित पलटेंगे। हम लोग आक्रोश में एक तरह से हैं।
अच्छा, आक्रोश में है। जरा आप बत, ये बताइए कि आप युवा हैं, मोदी को लेकर गांव-गांव में चर्चा है, मोदी को लेकर लोग क्या सोचते हैं?
देखिए सर, हम मेरा कहना जिस जिस समय मेरा शकुनी चौधरी थे उस समय मेरा पार्टी को वो गिरधारी यादव थे जो हराने वाले थे पार्टी पॉलिटिक्स में आके, और इसलिए हम उसको नहीं चाह रहे हैं अभी।
मतलब मोदी जा पार्टी का है उससे कोई मतलब नहीं है,
नहीं, क्योंकि वो जाति के विरोध में मेरा पार्टी जब लड़ा था उस समय वो हराया था मेरा शकुनी चौधरी को, इसलिए हम उसको नहीं देना चाहते हैं।
तो ये लोगों के अंदर में ये बातचीत चल रही है।
जी, युवा के मन में चल रहा है।
मतलब यु, युवा
हम लोग का विकास जो करेगा।
और जो हम लोग को विकास करेगा उसी को हम लोग वोट देंगे।
युवा हाँ जी हाँ, ये तो बात सही है, लेकिन बात जब वोट देने का बात आता है तो विकास अपने जगह पर, जाति प्रमुखता से। ये हमें बताइए कि जो कुशवाहा समाज में जो जिस बातों को लेकर विचार चल रहा है, उसमें आप लोगों की क्या राय है?
हमारा यही राय है सर कि जैसे कि उस टाइम तो यादव ने तो कुशवाहा को वोट दिया नहीं, शकुनी चौधरी ने, शकुनी चौधरी जब खड़ा हुआ था उसको नहीं दिया वोट, तो वो तो वो होता है कि मतलब कि उस तरह का पैसा पलटा जाए, लेकिन ऐसा कोई बात नहीं है। हम लोग सब चाहते हैं कि हमारा यहाँ का विकास हो और जो विकास करेगा उसी को मतलब कि मतदान दिया जाएगा बढ़िया ढंग से। अब विकास नहीं होगा, जैसे चापाकल नहीं है और सुविधा नहीं है, लेटरिन नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो क्या करेगा आदमी? वोट दे के भी क्या करेगा?
अच्छा, आप बताइए, ये ये जेहन में है इस मतलब अगर हम बात करें कि कुशवाहा की वोटिंग पैटर्न की अगर हम बात करें या वोटों की संख्या देखें, इस इलाके में भी कुशवाहा के काफ़ी वोट है। रेणु कुशवाहा भी प्रचार करने के लिए आई हुई थी, कहा जा रहा है कि शकुनी चौधरी भी प्रचार करने के लिए आएंगे। ये इस बार प्रतिष्ठा की लड़ाई है, ऐसा क्यों कहा जा रहा है?
इसलिए कि सर बीजेपी एक भी कुशवाहा को आज दिन टिकट नहीं दिया। सत्रह सीट का जो बंटवारा हुआ बीजेपी और जदयू में, उन्होंने कुशवाहा को वंचित कर दिया और पार्लियामेंट से लेके एक भी कुशवाहा को मेंबर नहीं बनाया। अति पिछड़ों को उन्होंने हर हमेशा साइड कर दिया है। बांका में जो कैंडिडेट होना चाहिए बीजेपी के तरफ से, उनको टिकट नहीं दिया गया, उसको काट दिया गया। इसलिए ये जनता और कुशवाहा में खास करके आक्रोश है कि इस बार चौंकाने वाला रहेगा। त्रिकोणीय लड़ाई में चौंकाने वाला आएगा न्यूज, इसलिए पूरे जनता और पूरे कुशवाहा समाज इस चीज़ को देख रहे हैं।
अच्छा, मोदी को लेकर क्या मतलब, मोदी को लेकर
मोदी जी बांका में सही से कैंडिडेट का चयन नहीं कर पाए, समझे ना। बांका में अभी जो बांका का लहर है वो जस्ट हकीकत बताते हैं, राजनीति से थोड़ा हट के, पुतुल देवी को टिकट देने से स्पष्ट हम नाम क्लियर कर देते हैं आप लोगों के पास कि पुतुल देवी को अगर टिकट देते तो घर बैठे जैसे चुनाव जीत जाते बीजेपी कैंडिडेट के माध्यम से। ऐसे गिरधारी जी को लेके माना दिक्कत है।
शकुनी चौधरी वाला याद है।
और कहे कि वो भी एक, हम लोग छोटा बड़ा बात नहीं चाहते हैं बोलने के लिए, उनका अगर हिस्टोरी पीछे अगर देखा जाए तो वो भी सदन में कोई भी बात उठाने के लायक नेता नहीं है। आज दिन तक वो बीच में भी तो विधायक बने, अभी भी वर्तमान में बेलहर के हैं, इसके पूर्व एक बार सांसद भी बने हैं ताला चाबी से वो शायद। तो सदन में एक भी ना प्रश्न हुआ ना प्रश्न का जवाब दिए, तो आप हमारे सांसद किस लायक? इसलिए सांसद हो तो सदन में हंगामा करने की क्षमता हो।
अच्छा चलिए, युवा पीढ़ी लोग पीछे बैठा, थोड़ा जरा आप लोग आगे आइए, इस तरफ आइए।
हमारा कुशवाहा फिफ्टी परसेंट मतदान पुतुल देवी के साथ रहेगा और है भी और थे भी। जब दिग्विजय बाबू थे तो उन्हीं का अध्ययन है जो कि बांका चमरेली पुल से लेके हमारे गांव तक सड़क का निर्माण किया है, उन्हीं का अध्ययन है। हम लोग सारे लोग गए थे, नित्या बाबू थे। उसके बाद जो भी बचा खुचा विधायक दिया है, विधायक पहले भी दिए थे, इधर भी दिया है, कि पूरे जनता का हम बात बताए, मैंने सारे लोगों का मैंने मेंटलिटी बताते हैं।
अच्छा जरा अच्छा यही मेंटलिटी है। और टिकट अगर सही लोगों को देता तो फिर कोई
पुतुल देवी को सही लोग, हम लोग का नेता जो अभी जो दो या तीन है, पुतुल देवी को अगर टिकट मिलता बीजेपी से तो रिजल्ट अभी आउट था, हवा एक आंधी के तरह बह जाता।
अच्छा जरा आप बताइए कि मतलब क्या क्या सोचते हैं वोट को लेकर? जैसे खुलकर लोग आप बातचीत करने लगे हैं, बीजेपी को टिकट को लेकर कुछ कुछ माहौल बिगड़ा है।
हाँ जी सर, बीजेपी के लिए कुछ माहौल बिगड़ा हुआ है और हमारे लिए यहाँ पे बीजेपी के लिए कुछ भी नहीं सोच रहा है। जैसे हम लोग गरीब आदमी हैं, बच्चे के लिए यहाँ पे बिगड़ रहा है सारे बच्चे। चनन नदी भी पड़ जाता है, गाँव के बगल में पड़ता है, उसको भी आने में दिक्कत होता है बच्चा बुतरू को।
मतलब ये एक समस्या है।
हाँ।
और उम्मीदवार को लेकर है कि अगर बीजेपी अगर बेहतर उम्मीदवार देता तो आप लोग उनके साथ रहते।
हाँ, साथ रहते हैं सर।
अच्छा जरा आप आइए, आप एक मिनट आप भी आइए। हमें ये बताइए कि चुनाव को लेकर युवा, गांव के युवा क्या सोच रहा है?
नहीं, गांव से तो हमको पता नहीं गांव में क्या सोच रहा है नहीं सोच रहा है, और मेरे परिवार से खुद हमको पता नहीं कि वो क्या कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं। उस चीज़ को लेके नहीं, लेकिन हम तो अभी तो स्टडी कर रहे हैं और स्टडी के लेके बारे में तो हमारे मतलब जितने भी लड़के हैं या तो जो भी हैं मेरे एज के या तो जो भी इलेक्शन में ये मतलब वोट डालेंगे, हम तो मोदी को सपोर्ट सपोर्ट कर रहे हैं और उन्हीं को करेंगे।
अच्छा, यहाँ पे कहा जा रहा है कि मोदी का जो उम्मीदवार है उस उम्मीदवार को लेकर विवाद हुआ है, उसका कोई प्रभाव है युवा पर?
वो उसके बारे में तो कुछ हम नहीं बता सकते हैं, क्या कि किसके मन में क्या होता है वो तो नहीं बता सकते, और जातिवादी को लेके हम कुछ नहीं बोल सकते किसी के बारे में नहीं, क्या है कि मतलब जो भी राजनीति करते हैं तो उसको।
अच्छा, तो ये युवा हैं, आप बाहर पढ़ रहे हैं, तो ये भी एक चर्चा है कि रोजगार को लेकर मोदी ने पाँच साल में कुछ भी नहीं किया।
हम्म।
क्या वाकई में युवा इस, इस तरह से सोचता है कि जो वैकेंसी निकलनी चाहिए थे?
नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं। मैं मतलब मेरे एज के जितने भी लड़के हैं, मतलब हम ग्रेजुएशन के जितने भी लड़के हैं और मेरे जितने भी शायद फ्रेंड हैं, हाँ, हम तो सब मतलब मिल के उसी में मोदी में सब मोदी को सपोर्ट करते हैं और उन्हीं को करेंगे।
ये मतलब बेरोजगारी कोई मसला नहीं है?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं फिलहाल तो इधर मुझे ये सब पता नहीं क्या है इसका नहीं है।
कहाँ पढ़ाई करते हैं?
हम तो फिलहाल पटना में।
पटना में। क्या पढ़ाई करते हैं?
NDA NDA national defence academy.
क्या एनडीए? और उसकी तैयारी कर रहे हैं?
हम्म।
अच्छा, ठीक है। ये पटना में पढ़ते, देखिए छात्रों के बीच बाहर पढ़ने के बाद जो मोदी को लेकर आकर्षण और उसके बाद सेना की तैयारी कर रहे हैं, तो सेना के शौर्य को लेकर जो बातें हो रही हैं वो उस, उसका प्रभाव भी दिख रहा है और एक माइंडसेट। और लोगों से भी हम बात करेंगे, जरा एक मिनट आप इधर इस तरफ आइएगा, आपने रोजगार का मसला उठाया था, आप ही के गांव का वो लड़का है, बाहर पढ़ाई करता है, रोजगार के मसले को लेकर क्या बात हो रही है?
रोजगार के मकसद हम क्या बताएं सर, जो यहाँ पे युवा वगैरह है, एक दो कंपनी इधर आते हैं तो कुछ कम होता, लेकिन सरकार मोदी टोटल कंपनी गुजरात में ही बैठाते हैं, उधर ही कंपनी लगाते हैं, bihar में एक भी कंपनी नहीं आने देते हैं। जो यहाँ से वहाँ जाने में कठिनाई पड़ती है काम के लिए बहुत।
अच्छा, तो इसका, इसका अस-, असर, असर भी आप सूरत में काम करते थे?
जी।
अच्छा।
वहाँ पे बहुत कठिनाई होती है काम करने में, यहाँ से जाने में वहाँ बारह हज़ार पंद्रह हज़ार में काम करते, वही हमको यहाँ दस हज़ार bihar में मिलता तो और अच्छा होता काम करने के लिए।
बिहारियों को इस बार खदेड़ के भगा दिया।
अच्छा, इस बार जो है सो बिहारियों के साथ मारपीट की भी घटना वहाँ गुजरात में घटी थी, उसका भी प्रभाव है क्या?
जी, वहाँ बहुत घटना होती है, बहुत प्रभाव पड़ा है वहाँ पे bihar के लिए, bihar के युवा के लिए बहुत काम करने वाले जितना है बहुत प्रभाव पड़ा है मोदी पे।
तो जो आप लौट के bihar आए हैं तो क्या ये माना जाएगा कि या, या आप ये सोच रहे हैं कि गुजरात में जिस तरीके के साथ आपके साथ व्यवहार किया गया तो मोदी
जी, वो तो बहुत गलत किया है मोदी सरकार, वहाँ पे बहुत गलत किया है, इसलिए वहाँ से हम लोग जितना युवा आए वहाँ से तो बहुत नुकसान करके आए, किसी का दस हज़ार पंद्रह हज़ार पच्चीस हज़ार पैसा फंस फंसा के कंपनी से छोड़ के भागे हम लोग।
हम्म, तो वोट में उसका जवाब आप लोग दीजिएगा।
जी, बहुत जवाब देंगे मोदी को।
कितना इतने इस इलाके में कितने ऐसे लोग होंगे जो गुजरात
जो हम लोग ए, हम लोग आए थे साथ में तो पचपन लड़के आए थे वहाँ से, कुछ था गुजर राजकोट से, कुछ था सूरत से, तो हम लोग पैंतालीस लड़का आए थे वहाँ से साथ।
मतलब वो वहाँ पे क्या काम करता है, क्यों वहाँ से भागना पड़ा आप लोगों को?
वहाँ हम लोग टेक्सोराइजिंग चलाते थे मशीन कपड़े का, तो वहाँ पे ऐसे मोहल्ला में पार्टी पॉलिटिक्स में होता है, bihar को बदनाम करके फंसा दिया जाता है।
तो वो लोग अभी आप लोग bihar में ही हैं, जो लोग वहाँ से भाग के आए थे सारे सारे लोग bihar में ही हैं।
जी। जी, हम लोग बैठे हुए हैं एक, एक डेढ़ महीना से। यही bihar में कंपनी रहता तो हम लोग कहाँ जाते बाहर कमाने के लिए, एक भी कंपनी और नहीं डालता है bihar में।
तो जो गुजरात से लोग भाग के आए हैं वो मोदी को जवाब देंगे, ऐसा लगता है?
जी। जी। जी, पक्का जवाब देंगे। जो मेरे पास आता है सहयोगी मांगता है तो उसको भी हम यही बोलते हैं मोदी को छोड़ के दूसरे को दो वोट।
वहाँ bihar के लोगों के साथ आखिर हुआ क्या था, क्या घटना घटित, क्यों ऐसा हुआ?
देखिए देखिए सर, जैसे वहाँ पर हम लोग काम करते हैं रूम में, तो हम लोग नाइट डेट चलता है, शिफ्ट चलने के बाद वहाँ पे कोई लड़का छेड़खानी किया नहीं किया, जो उसको मारपीट करने लगा, मारपीट करने जी।
और उसी में ये विवाद बढ़ा था, तो मतलब इसका एक असर है। अच्छा, वह ये बताइए कि जो चुनाव में जो यहाँ पे जो वोटिंग खास करके कुशवाहा समाज जो इस तरीके से सोच रहे हैं, इसकी ब-, मतलब आप कह रहे हैं कि उम्मीदवार बीजेपी नहीं सही दिया इसलिए हम लोग नाराज़ हैं, या फिर शकुनी चौधरी के साथ जो गिरधारी का जो व्यवहार रहा है उसको लेकर नाराज़गी है, तो ये इस बार के चुनाव में लोकल मुद्दा भी, स्थानीय मुद्दा भी चुनाव को प्रभावित कर रहा है।
एकदम कर कर रहा है सर। लोकल स्थानीय कहीं <clears throat> कहीं वर्तमान सांसद जिस वादे किए थे उस वादे को भी उन्होंने पूरा नहीं कर पाए। विकास की जहाँ तक बात है, उन्होंने विकास क्या किए सब जनता के सामने है। उस विकास को भी देखना चाहते हैं आज के डेट में।
शकुनी चौधरी को बका से भगा अभियान इन्हीं
और जब आरजेडी शकुनी चौधरी को भी टिकट दिया था तो यही गिरधारी यादव चुनाव हराने का काम किया था निर्दलीय
गिरधारी महोदय।
तो ये ये मतलब ये तो मान लीजिए स्थानीय मुद्दे हैं, एक बार वो चुनाव हराने का काम किए तो उसका अभी इस बार हम लोग
से।
अभी तक आक्रोश नहीं समाप्त हुआ है सर।
सूद सूद समेत उसका जो है हम वसूल करेंगे। तो ये ये मसला अभी भी बाकी राष्ट्रीय मुद्दा कोई मतलब नहीं रखता है।
नहीं, बाकी कोई मुद्दा ये नहीं है, लेकिन कुशवाहा में ये आक्रोश पैदा हो गया है कि इस बार गिरधारी जी से एनडीए से बांका में लोकसभा में वसूल कर लेना है।
अच्छा, ज़रा आप आप ज़्यादा राजनीतिक रूप से चीज़ों को आप एक्सप्लेन कर रहे हैं। बीस साल हो गया शकुनी चौधरी और गिरधारी का मसला, बीस साल बाद आप कह रहे हैं कि हम उनको सूद समेत वसूल करेंगे, इतना याद रखते हैं आप लोग?
जी। ये बीस साल नहीं सर, जब तक जिंदा रहेंगे तो चौक चौराहे पे जितना भी कुशवाहा लोग हैं वो अपने जिंदा तक नहीं भुला सकता इस बात को। कहा है कि उस बार जो हम लोग मतदान दिए हैं तो राजद के प्रत्याशी से शकुनी चौधरी, तो चाहिए था कि हम राजद के जितने भी कम से कम कैडर वोटर हैं प्लस जाति का भी बिहार में प्रभाव है तो वोट देना चाहिए था। नहीं देने के वजह से एक भगाव अभियान जो चला उस चीज़ को क्या बुलाएगा सर। जैसे अभी वर्तमान में हम लोगों का प्रिय सांसद महोदय मना महोदया का एक मना कहिए पुतुल देवी जी हैं, तो उनको अगर टिकट मिलता, और उम्मीद पहले भी था कि टिकट दिया जाए, हम लोग भी जान रहे थे कि टिकट बीजेपी से इन्हीं को मिलेगा, तो वो एक जोश जुनून अलग रहता। सारे लोग चाहते हैं सुव्यवस्थित और शांति प्रिय जीवन जिया और सुसंगठित हो, यही मानसिकता आज के डेट में रहता है। सारे लोग मने ताम झाम से भागने का प्रयास करता है।
तो उसका प्रभाव इस बार दिखेगा।
जी हाँ।
जरा ए, ए, एक मिनट आप भी आइए, आप आप भी बताइए कि शकुनी चौधरी का मसला हुए बीस साल से अधिक समय हो गया और अब कह रहे हैं कि गिरधारी को इस बार मौका दिखाने का समय आ गया।
आदमी मन में तकलीफ होता है, जैसे कि राजद से वो प्रत्याशी थे, जब हम लोग उसको वोट देते थे राजद को, तो हमारे बरादरी को उसने क्यों नहीं वोट दिया? उसको भी तो होता है ना कि उसका मैं उसको मतदान दूं, इस बात से तकलीफ होता है। जब मेरा कैंडिडेट खड़ा होता है तो वो लोग वोट नहीं देते हैं। तो इसलिए आक्रोश होता है आदमी को कि हम वोट नहीं देंगे, और कोई बात नहीं।
मतलब इस बार इतने दिनों के बाद भी आप लोग याद रखे हुए हैं।
हाँ, याद तो रखना पड़ेगा ना।
अच्छा,
जब वो हमें वोट नहीं देगा तो हम उसको कैसे भुला सकते हैं। अब शकुनी चौधरी अब दोनों एक ही पार्टी में मिल गए, लेकिन वो दोनों मिले ना, हम तो नहीं मिले हैं ना, हम तो नहीं मिले हैं। इसलिए मतदान तो अपना अपना होता है, जिसको मत जिसमें होगा देगा।
मतलब नेता ऊपर में मिल जाए, एक बार जब रिश्ते में गांठ पड़ जाती है तो जनता नहीं उस गांठ को नहीं खोलता है,
नहीं, उसको तकलीफ होता है ना, इसीलिए और कोई बात नहीं है। अब मतदान तो जिसको जिसको जिसमें देना होगा देगा ही, लेकिन पर्सनल मामला यही है।
उसका असर इस बार रहेगा।
हाँ रहेगा।
चलिए अब विकास के सहारे चीज़ों को समझिए कि किस तरीके से गांव में बरसों बरसों पुराने अगर किसी बात को लेकर विवाद हुआ है तो उसको किस तरीके से लोग याद रखते हैं कि शकुनी चौधरी राजद से उम्मीदवार थे और गिरधारी निर्दलीय खड़ा कर उनको हराने का काम किया, वो गुस्सा आज भी है और ये पीढ़ी दर पीढ़ी तक जब तक ये दोनों मैदान में रहेंगे इन्हें याद रखेंगे। तो वोट गांव में जब चाहे पार्लियामेंट का चुनाव हो या विधानसभा का, कुछ ऐसे इशूज होते हैं जिसको लेकर काफ़ी मुश्किल है उस इशू को राष्ट्रीय मसले में या राष्ट्रीय मुद्दों में हम परिवर्तित कर सकें। हालांकि युवा में जोश है, जुनून है, आपने देखा कि कई युवाओं ने किस तरीके से मोदी है तो मुमकिन है इस तरह के नारे भी लगाए, लेकिन ग्रामीण परिवेश में जो वोटिंग का जो एक अपना कल्चर है या वोटिंग जिस आधार पर वो करते हैं, उसमें एक बड़ा फैक्टर ये भी होता है कि जो पुराने पहले जो चुनाव हुए हैं उसमें किस तरह की जातीय गोलबंदी हुई थी, उस गोलबंदी का फिर आने वाले चुनाव में कितना प्रभाव पड़ा, उस उसमें विकास में किसने हिस्सेदारी उन्हें दी गई या फिर सत्ता में उन्हें क्या हिस्सेदारी दी गई, इन सब तमाम चीज़ों को वो कहीं न कहीं बातचीत के दौरान उसको महसूस भी करते हैं और पाँच साल बाद एक वोट देने का अधिकार जो उन्हें दिया उसका वो इंतज़ार भी करते हैं। यह अब इस एक छोटा सा हम ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद और बांका के संसदीय क्षेत्र से कुछ और लोगों का हम मिजाज जानना चाहेंगे, खास करके यादव क्या सोचते हैं। आपने अलग अलग हिस्सों में अलग अलग लोगों की राय आपने सुनी, हम जानना चाहेंगे कि यादव का क्या माइंडसेट है, क्या वाकई में राजद के साथ यादव है या फिर यादव वोटर में बंटवारा है। चलिए इस यादव मतदाताओं से भी हम बात करेंगे, लेकिन एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है और हम बात कर रहे हैं बांका लोकसभा क्षेत्र का। और बांका लोकसभा क्षेत्र में इस वक्त जरा आप अपने गांव का नाम बताएंगे?
एक सिंगा।
एकसिंगा।
हाँ।
जी, एकसिंगा गांव में हम हैं। ये यादव बहुल्य गांव है और हमने आपको कहा था कि यादव आखिर गिरधारी यादव के साथ हैं या जयप्रकाश यादव के साथ है। देखिए, एक ग्रामीण इलाकों में या वोट मांगने का जो की जो एक सर्वमान्य व्यवस्था है, उसमें यह है कि अगर एक ही जाति के अगर दो उम्मीदवार अगर चुनावी मैदान में होते हैं तो होता यह है कि उस जाति के लोग अगर जो ज़्यादा बहुतायत में जिनके साथ जो लोग रहते हैं वो उनके क्षेत्र में जाके कहते हैं कि हम लोग जे फलाने उम्मीदवार को वोट दे रहे हैं और आप लोग भी अपना वोट बर्बाद नहीं कीजिए। तो बड़ी मुश्किल से कई यादव गांव के हमने यादव गांव को होते हुए इस गांव में पहुंचे। अधिकांश लोग लोग प्रचार करने के लिए निकले हुए हैं। शहर में आपको बड़ी मुश्किल से मिलेगा प्रचार करने की बात, लेकिन गांव में अभी भी कल्चर है कि चुनाव प्रचार करने के लिए, के लिए गए हैं। तो यहाँ जो इस इलाके के जो यादव हैं वो बेलहर, जहाँ से जब गिरधारी यादव यादव विधायक हैं, वो उस इलाके में गए हैं प्रचार करने के लिए कि हम इस इलाके के यादव किसको वोट कर रहे हैं और आप वोट को बर्बाद मत कीजिए। जरा हम इनसे बात करते हैं कि आपके दो यादव चुनावी मैदान में हैं, एक गिरधारी जी हैं, एक जयप्रकाश यादव हैं, किसको इस बार ताज पहनाना है?
जयप्रकाश यादव को पहनाना है, क्योंकि लालू यादव हमको बोल दिया है। ये फरवटवा सब नहीं हम लोगों को देखना चाहता है, लेकिन जादव यादव जी, लालू यादव जब आया वो सब बोल दिया, हम लोगों को श्रेय दिया है।
अच्छा,
और लालू ही ज़्यादा ही जयप्रकाश जी को छोड़कर हम लोग कहीं नहीं जाएंगे।
क्या है? वो भी गिरधारी तो यादव है।
का है वो यादव है, वो रंग बदलो नेता है।
अच्छा,
वो गिरगिट्टी के ऐसा रंग बदलता है। जयप्रकाश जी एक किल पर है,
हम्म
इसीलिए उसी को वोट देंगे। वो काम करता है, हम लोगों को आकर देखता है, लेकिन वो ऐसा बात नहीं गिरधारी यादव में नहीं।
हम्म नहीं है।
अभी आएगा, कुछ कहेगा, आदमी को फंसा कर पाछे नंगी दिखा देगा, वो हम लोग नहीं चाहते हैं।
हम्म कहाँ ये लोग चले जाते हैं वोट, मतलब वोट?
वो अपना खद्यान में चला जाता है और कहाँ जाता है।
अच्छा, जरा ये बताइए कि आ, दो यादव चुनावी मैदान में, गिरधारी यादव भी हैं और जयप्रकाश यादव भी हैं, मतलब लालू जो कहेंगे उसी यादव को आप लोग क्यों वोट करिएगा?
हम तो पुतुल कुमारी को दे रहे हैं। पुतुल कुमारी है मेरे ख्याल से, जो कि हाँ जी,
अच्छा, आप पुतुल हम्म जी,
जब दिग्विजय बाबू थे यहाँ बांका में तो उनके तरफ विकास आज तक कोई नहीं कर पाए हैं।
हम्म
और टिकट जो है भाजपा से इस बार तो मिला नहीं है, जदयू को टिकट मिला है, जदयू से वो गिरधारी यादव हैं।
हम्म हम्म
और हम लोगों का पसंदीदा है यहाँ से विकास पुरुष जो थे दिग्विजय बाबू, इसलिए हम लोग दे रहे हैं पुतुल कुमारी को।
हम्म अच्छा अच्छा, तो मतलब यादव यादव को वोट नहीं करना है।
विकास पुरुष को देखते हुए जी।
अच्छा, जरा आप बताइए, पहली बार वोट करिएगा और दूसरा बार वोट कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं?
नहीं, दूसरे बार करेंगे। सोच रहे हैं कि परिवर्तन।
परिवर्तन मतलब?
हाँ, मतलब नरेंद्र मोदी युवाओं के लिए कुछ है ही नहीं, विकास के लिए क्या है, कुछ नहीं है मेरे हिसाब से।
अच्छा,
आज से पहले जब से देश आज़ाद हुआ तो मेरे देश में कुछ नहीं था, अभी तो इतना इतना चीज़ है, ऐसा थोड़ा कि चार साल में आ गया है।
हम्म हम्म
उसके पहले से आना शुरू हुआ, आ ही रहा है।
हम्म हम्म
अभी देखिए तो चार साल में कुछ नहीं आया है, क्या आया है, हम तो जानते हैं कुछ नहीं आया है।
पाकिस्तान में जाके बम गिरा दिए, इतना पाकिस्तानी को मारे
उससे उससे भी पहले इंडियन आर्मी लाहौर पे जाके कब्जा कर लिया था, तो मतलब कांग्रेस सरकार में नहीं किया था।
अच्छा। तो गांव में लोगों को पता है कि लाहौर तक कब्जा कर किए हुए है भारतीय फौज?
गांव में वही मूर्ख जनता है तो क्या करेगा।
तो क्या बदलाव चाहते हैं आप?
बदलाव चाहते हैं कि जो रोजगार लाए युवाओं के लिए, बुजुर्ग के लिए, किसान के लिए, जो किसान के हित में रहे, जो कि नरेंद्र मोदी जी देख रहे हैं किसान के लिए कुछ कर ही नहीं रहे।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा। किसान विरोधी है नरेंद्र मोदी?
हाँ,
तो किसान तो जय जवान जय किसान कहते हैं।
सिर्फ वो करते हैं, लेकिन इस देश में किसान के लिए क्या कर रहे हैं?
हम्म।
हम तो देखते हैं इलेक्शन का समय आया तो किसान सम्मान योजना निकाल दिए।
हम्म। हम्म।
छः हजार सालाना से क्या होने वाला है किसान को?
हम्म।
जो खेत में जाके खेती करता है वो ना जानता है।
अच्छा, आप राजनीति करते हैं कि पढ़ते हैं?
पढ़ते हैं।
अच्छा।
आज देखिए हमारे राज्य में जो नीतीश कुमार है, एक बिहार पुलिस के फॉर्म भरवाए उसको कैंसिल कर दिए।
हम्म। हम्म।
एज अगर दिन निकल जाएगा तो उसके बाद क्या कर सकता है कोई युवा?
हम्म।
वो तो युवा अवस्था से पार कर जाएगा ना। एज तो सीमित है, एज तो बढ़ा नहीं रहा है, लेकिन वैकेंसी बढ़ा रहा है। चार साल से कोई वैकेंसी ना आया था, इलेक्शन आया तो वैकेंसी पे वैकेंसी निकल रहा है।
सब जुमलेबाजी है।
सब मिली भगत है। सब ये जो आ रहा है इलेक्शन, इस मैटर में सब किसान सम्मान योजना अभी कुछ से कुछ कुछ से कुछ निकालना शुरू कर दिया है।
अच्छा चलिए हम इनसे पूछ, जरा आप इधर आइए तो। आप भी युवा हैं, क्या इस बार क्या हो रहा है वोट में? खुल कर बोलिए।
हम लोग तो यही परिवर्तन लाना चाह रहे हैं, मतलब जो अच्छा कार्य करेगा उसको वोट मिलेगा। ऐसे तो पिछले बार तो हम लोग जयप्रकाश यादव को बांका जिला जिताए थे, उसने भी देखिए कुछ नहीं किया। जैसे अभी तो ये बोल दिया कि वो कर रहे हैं, वो भी तो कैसे निकल गए, सब तो बोल देते हैं ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन करते कहाँ युवा के लिए कुछ।
हम्म। हम्म। हम्म।
युवा के लिए सिर्फ जयप्रकाश
नरेंद्र मोदी
हाँ।
नारायण कुछ नहीं कर सकते हैं, उसके लिए तो केंद्र सरकार
अच्छा हाँ।
नरेंद्र मोदी जी एक अच्छा सोच के साथ आए हैं, वो करने के लिए चाह रहे हैं,
हमारी करेगी।
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन हम लोग मतलब उसका सपोर्ट करेंगे तो ज़रूर कुछ अच्छा करेंगे।
हम्म हम्म। तो यहाँ उनके उम्मीदवार कोई हैं चुनाव मैदान में?
नरेंद्र मोदी का यहाँ है नहीं तो
हम्म। तो कौन है मतलब ये? परसों आपके यहाँ अठारह तारीख को चुनाव है, कोई नरेंद्र मोदी के उम्मीदवार यहाँ खड़े हैं?
गिरधारी यादव है तो उनके अथी।
अच्छा।
और।
अच्छा आप बताइए। अरे तो नहीं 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 आओ ना। इलेक्शन में अच्छे से नहीं। अच्छा हाँ। अच्छा जरा आप आप भी बताइए एक मिनट, जरा आप ये बताइए हमको कि अब दो दिन तीन दो दिन बचा हुआ है इलेक्शन को लेकर, क्या लोग सोच रहे हैं?
हम लोग तो चाहते हैं कि ऊपर बढ़िया से बढ़िया कैंडिडेट हो, कोई भी हो, युवा के लिए रोज़गार लाएं। युवा के लिए तो रोज़गार इस बार बहुत कम आया, लेकिन एक बार ही बहुत ज़्यादा आया। थोड़ा थोड़ा करके आना चाहिए, एक बार ही स्टूडेंट को दिक्कत होता है, बहुत का एज ख़त्म हो जाता है, इसलिए शुरू में तो रोज़गार नहीं आया, लास्ट में आया, बहुत का एज ख़त्म हो चुका है, तो थोड़ा थोड़ा करके देना चाहिए ऊपर तो।
मतलब इस बात को लेकर लोगों को नाराजगी है।
हाँ, नाराज़गी है, इसी बात को लेकर नाराज़गी है थोड़ा।
और ऊपर तो मोदी जी हैं तो ठीक है ऐसे, लेकिन रोज़गार थोड़ा और देना चाहिए इनको।
हम्म।
साल साल में रोज़गार देना चाहिए। ये पाँच साल के बाद ही अभी जब इलेक्शन टाइम है तो एक बार ही रोज़गार दिए तो इसमें बहुत का तो एज खत्म भी हो चुका है ना स्टूडेंट सबका, तो वो सब क्या करेगा?
हम्म। हम्म। इस बात को लेकर युवा पीढ़ी के अंदर ये सवाल है कि भाई रोजगार क्यों नहीं मिला।
रोज़गार नहीं मिल रहा है।
जरा आप भी आइए, आप बताइए कि आप क्या सोचते हैं।
बस सोचते हैं परिवर्तन लाना।
अच्छा, आप तो परिवर्तन के पक्षधर रहे ही हैं।
हाँ।
हम्म, लेकिन आपके गांव में तो लोग अलग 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 परिवर्तन के लिए अलग अलग तरीके के लोग बात कर रहे हैं।
नया मुख्यमंत्री चुनना जिसको समझ नहीं है वही अलग अलग बात कर रहे हैं। जरा उनसे पूछिए कि देश की स्थिति आज़ाद होने के टाइम क्या था और अभी क्या है।
हम्म
पहले तो ऐसा नहीं था, कांग्रेस सरकार शुरू से है, लेकिन परिवर्तन के लिए लाए थे मोदी को, लेकिन अब नहीं लाएंगे।
हम्म अच्छा, इस तरीके से लोग सोचते हैं। अच्छा, गिरधारी और जयप्रकाश यादव को लेकर क्या हो रहा है?
देखिए, जयप्रकाश नारायण यादव बहुत काम किए हुए हैं। अभी देखिए, जिस गांव में जाना संभव नहीं था उस गांव में पुल, नदी, बड़ा बड़ा नदी में पुल का निर्माण किए, बहुत बांका जिला में सबसे अधिक हमको लगता हुआ है।
हम्म
और भी तो शिक्षा के मैटर में भी
तो गिरधारी यादव भी तो काम किए, कई बार सांसद रहे हैं, विधायक रहे हैं।
मेरे समय में नहीं थे, लेकिन हम जयप्रकाश नारायण को देखते आ रहे हैं।
अच्छा।
और दिग्विजय बाबू जो भैया अभी बोले, दिग्विजय बाबू को देखते आए हैं, हम भी देखते आए हैं, लेकिन देखिए इस दुनिया में जिसका आना है उसका जाना भी निश्चित है। दिग्विजय बाबू चल गए तो हम उसके वाइफ को लेके कहाँ से चलते रहेंगे।
हम्म
हमको अभी जो मेरे सामने है उसको लेके चलना है ना।
हम्म हम्म हम्म
वो जयप्रकाश नारायण काम कर रहे हैं तो उसको लेके चल रहे हैं अभी।
अच्छा, ठीक है। और हम ये जरा बताइए कि आप आप लोग भी आइए, आप लोग दोनों आदमी आइए। युवा को लेकर क्या आप युवा हैं, क्या सोचते हैं?
क्या सोचेंगे हम लोग क्या?
इस बार वोट देना है?
नहीं अभी हम लोग करने
अभी नाम नहीं जुटा है?
नहीं।
आपका नाम जुटा है?
जुटा।
पहली बार वोट दे रहे हैं कि दूसरी बार वोट दे रहे हैं?
पहली बार।
पहली बार वोट दे रहे हैं। क्या सोच रहे हैं, किस आधार पर वोट देना चाहिए?
परिवर्तन के आधार पर।
परिवर्तन, किसको परिवर्तन करना है?
परिवर्तन करना है यहीं पे सांसद सब में।
सांसद को बदल डालना है।
हाँ।
अच्छा, तो मतलब क्या क्या सोच रहे हो, कैसे बदला, कि, क्या किस तरीके से सांसद को चुनना चाहिए?
जयप्रकाश नारायण यादव को।
उसी को चुनना चाहिए।
हाँ।
क्या है?
ऐसे ही।
और नरेंद्र मोदी में क्या हो गया?
कुछ नहीं वो भी नेता अच्छा है।
वो भी नेता अच्छा है, लेकिन यहाँ जयप्रकाश यादव को वोट दीजिएगा।
हाँ।
और नरेंद्र यादव, नरेंद्र नरेंद्र मोदी का तो खड़ा है, जब ये गिरधारी यादव, उसको वोट करना नहीं है।
उसको भी करना है।
उसको भी करना है। तो दोनों वोट तो एक ही है आपके पास। मतलब ये अभी तक कोई ये बताया नहीं है कि नरेंद्र मोदी का उम्मीदवार कौन है और बाकी पार्टी का उम्मीदवार कौन है, इसका ये कोई प्रचार उचार लेके आया नहीं है, कोई नहीं आया।
नहीं।
इसलिए गांव में जब जयप्रकाश यादव है तो जयप्रकाश यादव, दिल में मोदी है लेकिन कोई कहने वाला नहीं है। है ऐसा क्या?
नहीं ऐसा नहीं। नहीं ऐसा नहीं।
ऐसा नहीं है। तो मोदी का उम्मीदवार आपको मिल नहीं रहा है। चलिए, पहली बार वोट कर रहे हैं और देखिए इनके अंदर में मोदी को लेकर विश्वास भी है और भरोसा भी है, लेकिन मोदी के उम्मीदवार कौन है ये उन्हें पता, पता ही नहीं है कि
सच्ची बात तो यही है। सच्ची बात तो यही है, बांका को जो है मोदी के लिए उम्मीदवार ही नहीं मिला है।
हम्म
राष्ट्र के लिए मोदी तो बहुत अच्छे काम किए हैं, ऐसा नहीं है।
हम्म हम्म
राष्ट्र के लिए तो मोदी हैं ही, बांका को उम्मीदवार नहीं दे सकते।
हम्म। कुछ कहना चाह रहे हैं तो बताइए, क्या कहना चाह रहे थे? आइए बताइए क्या कहना चाह रहे थे। गिरधारी यादव मोदी जी के उम्मीदवार हैं, रामकृपाल जी, ये जयप्रकाश यादव लालू जी के उम्मीदवार हैं। क्या आप लोग सोच रहे हैं?
मतलब जयप्रकाश यादव को देना है।
मतलब मोदी जी को
नहीं, मोदी जी को नहीं, मतलब लालू जी को देना है।
नहीं, हाँ,
टोटल लालू ही यहाँ है, टोटल उम्मीदवार यहाँ लालू है, मतलब देने वाला।
हम्म हम्म
जितना भी वोट डालेगा ये
जितना भी वोट डालेगा मतलब लालू जी को ही डालना है।
हम्म हम्म
यहाँ पे लालटेन का ही ज़्यादा वोट है। जयप्रकाश पहले रह चुके हैं, फिर भी उम्मीद है वही रहेंगे, सांसद वही बनेंगे जयप्रकाश यादव।
हम्म हम्म
उसी को लाना है, जयप्रकाश यादव को ही जिताना है बस।
हम्म हाँ, गिरधारी
गिरधारी जी यहाँ से उम्मीद नहीं जीत पाएगा, वो नहीं, यहाँ लालटेन नहीं जीतेगा।
नहीं तो भी तो गिरधारी भी यादव है, जो यादव कोई मतलब नहीं।
यादव है लेकिन
इधर आइए ना आप, इधर आप आइए, आप आप ही से बात करना चाहते हैं। आप गा-, गांव के आप बुजुर्ग आदमी, आप बेहतर तरीका से बता सकते हैं।
वह जेल में नहीं रहता है ना, चक्कर पड़ा है कि वोट पड़ेगा तो गिरधारी को, उसमें जेल में जो है इसलिए सब आदमी पगला गया।
हाँ हाँ, एक में हाँ। अच्छा अच्छा,
हाँ, बात इतनी जानता है
तो जेल में तू अपना कारण से जेल में है ना?
हम। कारण भाई इतना नीतीश ने नहीं किया, नीतीश ने चोरी किया, उसने घटोला नहीं किया नीतीश ने।
हाँ हम्म हम्म
जब
मतलब उसको गलत फंसा दिया है।
और गिरधारी यादव कभी इधर घूमने भी नहीं आते, जयप्रकाश यादव आते रहते हैं।
हाँ गलत फंसा है,
हम्म
गिरधारी यादव कभी भी नहीं आते इधर।
यही ले पगला गया सब, जादवे पगला गया, मियाँ भी पगला गया, सौतार भी पगला गया।
हम्म
हम नहीं जानता है कितना आदमी पगला गया, पगला गया।
सब पगलाया हुआ है, लालू यादव जेल में है इसीलिए।
हाँ
अच्छा
हाँ।
हाँ,
<laughs>
अच्छा ठीक है। चलिए अब इस कार्यक्रम को हम यहीं समाप्त करते हैं। एक मूड को समझिए कि आ, किस तरीके से आ, वोट को लेकर लोग समझते हैं, लेकिन जो युवा यादव है उनके दिल में भी मोदी है, लेकिन वोट मांगने अभी तक नहीं आए हैं। इनके इनके मनपसंद उम्मीदवार नहीं है, तो उम्मीदवार भी मायने रखता है। ये हम आपको इस पूरे कार्यक्रम के बांका संसदीय क्षेत्र के दौरान जो हम कई गाँवों से के लोगों से आपकी मुलाकात कराई, तो उसमें एक बड़ा फैक्टर है उम्मीदवार। आप दिल्ली में बैठे हुए या पटना में बैठे हुए अगर आप उम्मीदवार को अपने तरीके से थोपते हैं तो उसकी प्रतिक्रियाएं होती हैं। अब पहली वाली स्थिति नहीं है कि आप सिर्फ आप सिंबल उनको दे दिए तो आपके सिंबल के सहारे वो चुनाव जीत जाए। चलिए ये कार्यक्रम हम यहीं समाप्त करते हैं। फिर वोटर बोले कार्यक्रम में किसी दूसरे लोकसभा क्षेत्र से आप सबों से मुलाकात होगी। नमस्कार।